नमस्कार बेस्वाशियों, मैं राजुराम राठोर तैसल बिलाडा जिला जोधपुर से, आज मैं पहुंचा हूँ मेरे सामाजिक मित्रों के पास MP में, मध्य परदेश में, दार जिले में, जानेंगे मेरे साथ एक किसान मित्र, इवा किसान मित्र खड़े हैं और मेरे मेरे सामाजिक मित्र खड़े हैं उनसे उनका परिचे लेंगे, और आपने कौन सी फचल में वेश्टर डी कंपोजर का इस्तेमाल किया और कहां से मंगवाया और आपको वेश्टर डी कंपोजर इस्तेमाल करने से क्या परिणा मिला जानेंगे इन से, जै माताजी की साथ, क् पुनमचन परवार, आपने जो 20 रुपे की सिसी मंगवाई वेश्टर डी कंपोजर इस्तेमाल करने से मंगवाई यह मैंने हरीदवार से मंगवाई, आपको लाने में कोई दिक्कत तो नहीं हुई, कोई दिक्कत नहीं हुई, आपने इसको कैसे बनाया, इसको मैंने पहले 50 पानी ले लिया, उसमें इनने डिसके, किमें की यह दाल दिया, जे अदू है, इसको इल आए, आट दिन तक उसको मुल्टिप्लाई करता है फिर उसके बाद उसमें से दो लिटर पानी मुल्टिप्लाइक लिया और 25 लिटर पानी में डालके मिर्ची में इस्तेमाल गिया अच्छा आपने वेश्टर डी कंपोजर का उप्योग मिर्ची के अंदर किया क्या परिणाम रहा जरा बताईए पहली मतलब उसमें पुरा खतरनाग वाइरस आ गिया था जी हां साथियों बारतवाचियों पूनम चंजी परवार ने अपना अनुबव बताया कि वेश्टर डी कंपोजर का मिर्ची कंदर इस्तिमाल करने से जो माथा बंदी रोग ता जो चुरोडा मूडा रोग था जो अक्सर दू-तीन बार दिया बहुत अच्छा परिणा मिला दूसरी कौन सी क्रोप में आपने इस वेश्टर डी कंपोजर को इस्तेमाल के जरा थोड़ा सा विस्तार से बताईए अब इतनी किया इस साल करना है अच्छा इस वाशियों देखिए बाद में आया था इसको अच्छा आ आप सभी धारवाशियों से आप सभी MP वाशियों से मेरा सवीने नमर निवेदन है मैं आप सबका सामाजिक बंदू राजुराम राठोड आपकी सेवा करने में आपके हर दम आपके हर कदम साथ हूं बस आप और गेनी के और आईए जैसे मेरे साथ पुनम चंजी परवार और मेरे साथ मेरे सायोगी मित्र कहें या सामाजिक मित्र कहें आप टीचर हैं रमेश जी चोयल जो सोनगड से हैं और आप खेती करते हैं और यवा मित्र हैं सभी यहां के किसान हैं यहां के बासिंद हैं तो मेरा आप सभी से यही फिर से अनूरोद हैं जो भी घोल आपने इसको बंदारन करके रखाया आप इसको फिर से मल्टिप्लाई कीजिए हर एक क्रॉप के अंदर देना चालू कीजिए मेरा ये पूर्ण विश्वास है आपको जो अनुबव और गेनीक और आना चाहिए इससे डबल आएगा देश्वाचियों और कुछ नया धार जिले से एमपी जिले से आपके सामने लेकर हाजर रहूंगा तब तर के लिए धन्यवाद